मन के अनुकूल अपनी कामनाओं की पूर्ति हो जाए तो समझना चाहिए भगवान की बड़ी कृपा है। और यदि मन के अनुरूप कोई व्यवस्था न मिले तो निश्चित रूप से समझना चाहिए ये हरि की इच्छा है। एक कृपा और एक इच्छा। किंतु कृपा से भी ज्यादा इच्छा का महत्व तो ज्यादा देना चाहिए। हमारे महाराज जी इस पर बहुत अच्छी बात कहते थे, जिससे हम प्रेम करते हैं हम उसको अपनी इच्छा से नहीं चलाना चाहते हैं, हम उस, उनकी इच्छा से चलना चाहते हैं। हम हमारे जो प्रेमास्पद हैं, हम चाहते हैं कि निश्चित रूप से जैसे उनकी प्रसन्नता हो हम उसमें चलें। तो यदि अपने मन के अनुकूल व्यवस्था न मिले तो यह सोचना चाहिए कि हमारा प्यारा हमसे कितना प्रेम करता है कि हमारे ऊपर कृपा नहीं, हमारे ऊपर अपनी इच्छा चलाता है, हमारे ऊपर अपना अधिकार चलाता है। हमने तो देखा है कि प्रेम की बड़ी विलक्षणता होती है कि यदि अपना प्रेमास्पद अपने को कभी डांटे नहीं, अपने पर अधिकार न जमाए, तो लगता है कि इसका प्यार ही नहीं है। वो एक कवि ने लिखा है, शायद बिहारी जी का है, बिहारी कवि का, न कबहू हंसी कर, न कभी हमारा प्रीतम हंस करके हमसे कोई बातें करता है, न रिस कर पकड़े केस, न कभी गुस्सा होकर के हमारे बाल पकड़ता है, न कभी अपना प्रेम इजहार करता है और न कभी हमारे पर क्रोध प्रकट करता है। तो प्रीतम का घर बसे क्या बसे परदेश। अरे प्रीतम क्या साथ में रहते हैं क्या विदेश में रहते, क्या फर्क पड़ता है। अगर भाई साथ में रहते हो तो निश्चित रूप से मन के अनुकूल व्यापार नहीं होगा तो थोड़ा गुस्सा तो करेंगे, और यदि उनके मन के अनुकूल काम हो गया तो अपनी प्रसन्नता भी जाहिर करेंगे कि बात बहुत अच्छी बात कही तुमने, बहुत अच्छा किया तुमने। तो ये दोनों बातें अपने को समझ में आती हैं कि प्रेमास्पद से अपने को दोनों मिलें। कभी-कभी अधिकतर लोग समझते हैं कि केवल प्रेम का स्वरूप यह है, व्यक्ति ये समझता है कि प्रेम उसका स्वरूप। मैं निवेदन कर रहा था कि लोग अधिकतर यह समझते हैं कि कुछ डांटना नहीं, केवल प्रेम करना ही प्रेम है। हमारा प्रेमास्पद यदि हमसे गुस्सा करने लगे तो लगता है कि उसको हमारे से प्रेम नहीं है, कि बार बार हमारे ऊपर गुस्सा करता है। किंतु ये प्रेम के रहस्य को न जानने वाले लोग ऐसा बोलते। हमने देखा है कि क्रोध तो उसी पर आता है जो अपना प्रेमी होता है और उसका हित चिंतन होता है। तो कभी क्रोध करना, कभी प्रेम करना, कभी प्रशंसा करना, तो कभी दोष का दर्शन कराना, दोनों ही प्रेम है। गुस्सा न करना ऐसा मत समझना कि प्रेम नहीं है, गुस्सा करना भी प्रेम है और गुस्सा न करना भी प्रेम है। जैसे समय से जब जहां जो युक्ति हो। तो मैं निवेदन इतना ही कर रहा था कि चाहे कैसी परिस्थिति हो, उसमें यह दर्शन करे कि ईश्वर की कृपा नहीं, हमारे मन की बात नहीं हो रही तो उनकी इच्छा है और उनकी इच्छा में हमारी इच्छा है। हम तो उसी में राजी प्यारे जिसमें तेरी रजा है। ये जो चिंतन है ये भी प्रेम चिंतन है। इसलिए ये जो हमारे ऊपर भक्त के ऊपर कोई संविधान चलता है, भले ही वो माया है किंतु विद्या रूपी माया है, प्रभु प्रेरित नहीं निज बल ताके।